जय maakali. कार्तिक का महीना जो भगवान श्री हरि विष्णु का बहुत ही प्रिय महीना है, क्योंकि इस महीने में उनकी प्रिय भक्त माता वृंदा, माँ तुलसी की पूजन होती है। वैसे तो कार्तिक स्नान के बहुत सारे नियम हैं, कार्तिक के महीने में काफ़ी नियम किए जाते हैं। सूर्योदय के पहले उठकर स्नान करना, माँ तुलसी को दीपदान करना, जलाशय के किनारे दीपदान करना, मंदिर में जाकर, देवालय में जाकर दीपदान करना, वट वृक्ष के नीचे, पीपल के वृक्ष के नीचे, गौशाला में दीपदान करना, दूसरे के घर का अन्न नहीं खाना, यात्रा नहीं करना, ये बहुत सारे नियम हैं। लेकिन कलयुग में कार्तिक स्नान के इतने नियम नहीं पूर्ण कर पाते हैं हम अपनी दिनचर्या के कारण। तो विशेष दो नियम अवश्य ही करना चाहिए कि सूर्योदय के पहले अगर आपसे हो सके सूर्योदय के पहले उठकर स्नान कर लें और माँ तुलसी में दीपदान अवश्य करें। और किसी भी देवालय में भी कर सकते हैं, लेकिन तुलसी पूजन का विशेष महत्व है कार्तिक के महीने में। साथ ही इस पवित्र महीने में बहुत ही अच्छे त्यौहार आते हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा प्रिय जो माँ लक्ष्मी का प्रिय त्यौहार है दीपावली। दीपावली के पहले आते हैं धनतेरस, नरक चौदस। तो धनतेरस में ये कहा जाता है कि इस दिन सोना चांदी कुछ विशेष खरीदना चाहिए, कुछ विशेष खरीदी करनी चाहिए। अगर आप सोना चांदी नहीं खरीद सकते हैं तो धनतेरस के दिन आप नमक ला सकते हैं, आप dakshinavarti शंख लाकर अपने पूजन स्थान में रख सकते हैं, आप गोमती चक्र लाकर रख सकते हैं, आप झाड़ू लाकर रख सकते हैं। तो जो dakshinavarti शंख हैं, नमक है, ये समुद्र से निकले हैं, गोमती चक्र है, ये भी समुद्र मंथन से निकले हैं और समुद्र मंथन से माता लक्ष्मी भी आई हैं। तो ये माना जाता है कि dakshinavarti शंख जो हैं, जो शंख हैं, वो माता महालक्ष्मी के भाई कहलाते हैं। इसी तरह जो नमक है वो भी समुद्र से आए हैं, तो गोमती चक्र भी समुद्र से आए हैं। तो ये कहा जाता है कि घर के मंदिर में पूजन करने से, इनको रख कर पूजन करने से सुख समृद्धि प्राप्ति होती है और धन की स्थिरता बनी रहती है। इसी तरह से माँ को भोग में बताशा, लाई, मखाना, सिंघाड़े ये भोग लगाए जाते हैं जो समुद्र से उत्पत्ति हुई है, जिनकी कमल चढ़ाया जाता है पुष्पों में, तो सुख समृद्धि की प्राप्ति कराते हैं। ये सारी वस्तुएं जो हैं और धन स्थिरता बनाए रखती हैं लक्ष्मी की। तो ये ला सकते हैं धनतेरस में। धनतेरस के दिन आप ले आएँ, घर के मंदिर में रख दें और फिर जो पूजन शुरू होती है धनतेरस से लेकर काली चौदस, नरक चौदस या काली चौदस जिनको हम कहते हैं, दीपावली, फिर अन्नकूट और फिर भाई दूज, तो ये पूरी पूजन के बाद में अपन इनको उठा सकते हैं। झाड़ू जो होती हैं वो सुख समृद्धि घर में लेकर आती हैं। तो पूजन के पश्चात जब आप अपने पूजन स्थान में झाड़ू की पूजन कर ले रख के, उसके पश्चात में वो झाड़ू जब आप लेते हैं तो झाड़ू को दरवाजे के पीछे रखना चाहिए हमेशा छिपा करके।
किसी वस्त्र से आप ढाक सकते हैं उनको, सफ़ेद वस्त्र से ढाक कर रखना चाहिए। दो झाड़ू कभी भी साथ में नहीं रखना चाहिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं। और dakshinavarti shankh अवश्य लेकर आना चाहिए। अगर सिद्ध है कोई किसी विशेष आप ज्योतिषी हैं या आपके गुरु जी हैं, उनके द्वारा सिद्ध करवा सकते हैं, या घर पर भी लाकर आप रख लें, धनतेरस के दिन लाकर रख लें। और कुछ विशेष ये तिथियाँ जो जो वैसे तो dakshinavarti shankh स्वयं सिद्ध होते हैं, लेकिन तब भी अगर कुछ विशेष तिथियों में इनको घर के मंदिर में रख कर के श्री सूक्त का या कनक धारा स्रोत का पाठ करें तो ये इन तिथियों में स्वयं सिद्ध हो जाते हैं। दूसरा, अगर धन प्राप्ति करना है तो आप dakshinavarti shankh में चावल रख भर के रखें और चावल भर के रखने के बाद उसमें दो तांबे के सिक्के या दो चांदी के सिक्के रख दें और पूरे धनतेरस से लेकर भाई दूज तक आप इनको रहने दें। और उसके बाद में या तो अगर भाई दूज तक आप नहीं रख सकते हैं तो लक्ष्मी धनतेरस के दिन आप रख दें और जिस दिन लक्ष्मी पूजन हो जाए, लक्ष्मी पूजन के से लेकर के तो दूसरे लक्ष्मी पूजन तक आप रख सकते हैं। अगर रखना चाहें तो लक्ष्मी पूजन से शुरू करके धनतेरस के दिन लाकर रख दें। दीपावली के दिन पूजन करें विधि विधान से, बहुत अच्छे से चावल भर दें dakshinavarti shankh में, दो सिक्के रख दें चांदी के उस पर या दो तांबे के भी रख सकते हैं उसमें। और इस लक्ष्मी पूजन से लेकर आने वाले लक्ष्मी पूजन तक आप घर के मंदिर में रखे रहने दें। और फिर जब दूसरी लक्ष्मी पूजन आती है, दूसरी दीपावली आती है दूसरे वर्ष की, तो ये जो चावल और सिक्के हैं आप इसको एक पीले कपड़े में ले लें और पीले कपड़े में ले करके पोटली बना लें इसकी और आपके धन स्थान में, तिजोरी वाला जो स्थान है वहाँ पर रख लें तिजोरी में। और इस शंख में फिर दूसरे चावल और दूसरे दो सिक्के आप रख दें। अगर ऐसा कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप फिर लक्ष्मी पूजन के दिन आप धनतेरस को ला के रख लें शंख को, चावल भर के सिक्के भर रख के, और लक्ष्मी पूजन के दिन आप फिर वो चावल को और सिक्के को आप तिजोरी में रख सकते हैं तुरंत पूजन करने के बाद में। लेकिन विशेष उपाय ये है कि आप एक लक्ष्मी पूजन से लेकर के, जैसे इस दीपावली में आपने पूजन किए तो दूसरी दीपावली तक आप उसको वहीं रहने दें, धन के जो पूजन स्थान है वहाँ पर धूप दीप उनको दिखाते रहें और फिर दूसरे वाली जो दीपावली है वो चावल खाली करके दूसरे चावल भर दें, तो इससे धन की स्थिरता बनी रहती है। जो शादीशुदा महिलाएं हैं उनको शुक्रवार के दिन अगर धन की स्थिरता चाहिए तो शुक्रवार के दिन सुख समृद्धि चाहिए तो उनको शुक्रवार के दिन अपने बालों को धोना चाहिए। बालों को धोने के बाद में जो सूखा वाला जो सिंदूर होता है वो मांग में भरना चाहिए। कुमकुम और सिंदूर में अंतर होता है। सिंदूर जो होता है वो ऑरेंज कलर का होता है और कुमकुम जो होता है, जो कुमकुम विशेष रूप से हम बंगाली पूजन में, कलकत्ता में विशेष रूप से सिंदूर, कुमकुम और आलता का प्रयोग किया जाता है, कुमकुम और आलता।
और जो हमारा एमपी है, यूपी है, यहाँ पर आपको सिंदूर विशेष रूप से पूजन में उपयोग आप देखेंगे। पहले हमारी नानी दादी भी ऑरेंज कलर का जो मांग में सूखा वाला सिंदूर भरा करती थी, तो जिस दिन बाल धोए सुहागन स्त्रियाँ तो सूखा वाला सिंदूर मांग में भरे, इससे सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, भाग्य चमकता है और पति की सुख समृद्धि भी बनी रहती है। इससे ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। दूसरा, अगर आपको थ्रेडिंग, हेयर कट वगैरह करवाना है, सौंदर्य से रिलेटेड कोई भी चीज़ करवानी है, पार्लर जाना है, तो शुक्रवार को विशेष रूप से करना चाहिए। तो ये सुख समृद्धि के कारक है, साथ ही सौंदर्य को भी प्रतिनिधित्व करते हैं शुक्र ग्रह। शुक्रवार को अगर किसी घर में बहुत निगेटिविटी बनी हुई है, धन की स्थिरता नहीं है, तो शुक्रवार के दिन शाम को भीमसेनी कपूर, तेजपत्ता, राई, पीली सरसों हो तो और अच्छी बात है, और लौंग, इन सभी को जला करके धुआँ करना चाहिए घर पे, तो निगेटिविटी दूर होती है। अगर घर में कोई बार बार बीमार पड़ता है तो रोज़ का नियम ये ज़रूर बना लें कि शाम के समय भीमसेनी कपूर में दो लौंग अवश्य ही जलानी चाहिए घर पे शाम के समय, आरती के समय। अब धनतेरस के बाद में जो काली चौदस आती है या नरक चौदस आती है, इस दिन वैसे तो कार्तिक के पूरे महीने में अगर संभव हो तो सूर्योदय के पहले उठकर, मतलब चार बजे करीब, चार साढ़े चार ब्रह्म मुहूर्त जिसको हम कहते हैं, उस समय उठकर स्नान करके माँ तुलसी को, माँ वृंदा को दीपदान अवश्य करना चाहिए। उनके नीचे जलाशय में जाकर गंगा स्नान करना चाहिए। और नहीं संभव हो सकता है तो नरक चौदस के दिन या काली चौदस के दिन सुबह उठकर सूर्योदय के पहले आप तिल का तेल ले लें, तिल का तेल या सरसों का तेल ले लें, उसको पहले शरीर में लगा लें। फिर उपटन, उपटन कोई भी हो सकता है, चंदन, हल्दी, कोई भी उपटन जो आपको उचित लगे वो ले करके पूरे शरीर में लगा करके और फिर उसको निकालना है घिस के उस उपटन को, और उसके बाद में स्नान करना है। फिर उसके बाद में आपको भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करना है, माँ तुलसी की पूजन करनी है और दीपदान करना है। क्योंकि आज के दिन नरक चौदस के दिन भगवान श्री हरि विष्णु ने नरकासुर नामक असुर का वध किए हैं। तो आज के दिन जो सूर्योदय से पहले उठ कर के स्नान करेगा उसको नरक में नहीं जाना पड़ेगा। दूसरा, आपकी जितनी भी निगेटिविटी है, जितनी भी गंदगी है, जितना टॉक्सिसिटी है, वो एक उपटन लगाना तो एक संकेत है कि आप अपनी सारी गंदगी को निकाल रहे हैं और आपके मन के अंदर आपके चित्त की शुद्धि, बाहरी रूप से आप शुद्ध हो रहे हैं और आंतरिक से भी, आंतरिक रूप से भी आप शुद्ध हो रहे हैं। तो नरक चौदस के दिन में सूर्योदय के पहले उठकर स्नान अवश्य करना चाहिए। इस दिन माता काली माँ की पूजन भी होती है। वेस्ट बंगाल में जो बंगाली लोग जो होते हैं, काली चौदस को विशेष इनका त्यौहार माना जाता है। माता महाकाली की पूजन होती है क्योंकि माता महाकाली ने भी आज के दिन ही असुरों का वध की है और निगेटिविटी को दूर की है, अंधकार को दूर की है। तो इसलिए आज के दिन काली चौदस भी मनाई जाती है। इस दिन माँ को विशेष रूप से छेने का मोहन भोग लगाया जाता है, छेने के रसगुल्ले का उपयोग किया जाता जा सकता है, अनार का भोग लगा सकते हैं माँ को, लाल फूल चढ़ा सकते हैं माँ को।
तो नरक चौदस के दिन या काली चौदस के दिन सूर्योदय के पहले उठकर स्नान करें, भगवान श्री हरि विष्णु का भी नाम ले, स्मरण करते रहें उस दिन दिन भर, और माता महाकाली की भी विशेष कृपा उनके पूजन पाठ करके प्राप्त करें। जय माँ काली।